हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. आज मैं nursery विज़िट पर आया हूँ और अब मैं nursery विज़िट की एक सीरीज़ अपने चैनल पर लाने वाला हूँ, जिसमें मैं Lucknow की जितनी भी नर्सरीज या रोड साइड nursery है उन सभी का ओवरव्यू अपने चैनल पर देने वाला हूँ। तो जो लोग Lucknow में रहते हैं उनको काफ़ी हेल्प हो जाएगी कि कौन सा प्लांट किस nursery में मिल रहा है, कितना उसका प्राइस है या फिर कहाँ पर पॉट सस्ते मिल रहे हैं। ये nursery overview सीरीज़ का पहला वीडियो है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैंने जिस nursery में विज़िट किया है इसका नाम Shyam Nursery है। ये Lucknow में है। ये Lucknow में गौरी रोड पर है। इस nursery का लोकेशन मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ताकि जो लोग Lucknow में रहते हैं या Lucknow आते जाते रहते हैं वो इस nursery में विज़िट करना चाहें तो आसानी से विज़िट कर पाएँ। ये काफ़ी सुंदर nursery है। यहाँ पर सभी प्रकार के प्लांट, चाहे वो सीजनल प्लांट हो, परमानेंट प्लांट हो, इंडोर प्लांट हो, फ्रूट प्लांट हो, सभी मिल जाएंगे और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिल जाएंगे। तो अगर आप Lucknow में रहते हैं तो आपको इस nursery में एक बार ज़रूर विज़िट करना चाहिए। तो चलिए ओवरव्यू स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस nursery में सभी प्रकार के सीजनल फ्लावरिंग प्लांट मिल जाएंगे। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ स्केल से। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। ये पॉट में लगा हुआ है और इसका प्राइस फिफ्टी रुपीज़ है। अगर आप यही प्लांट पॉली बैग में लेते हैं तो ये आपको पॉली बैग में भी मिल जाएगा और ये काफ़ी सारे कलर में आपको मिल जाएगा। और जो प्लांट पॉली बैग में होगा उसका प्राइस आपको ट्वेंटी रुपीज़ में मिलेगा। ये जो आप देख रहे हैं ये डबल पेटल का पिटूनिया है। ये काफ़ी कम देखने को मिलता है और इस nursery में ये आपको पॉट में लगा हुआ है और पॉट के साथ ये आपको फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। अगर आप इसे विथआउट पॉट लेते हैं तो ये आपको पॉट से निकाल के भी प्लांट दे देंगे। तो जब ये आपको पॉट से निकाल के प्लांट देंगे तो ये आप बीस रुपये कम कर देंगे, यानी आपको थर्टी रुपीज़ में विथआउट पॉट ये सुंदर सा प्लांट मिल जाएगा इस nursery में। मैंने यहाँ से ये प्लांट ख़रीदा है क्योंकि ये nursery और जो lucknow ki nursery हैं वहाँ पर काफ़ी महंगा मिलता है। इम्पेशन देख सकते हैं, काफ़ी हेल्दी प्लांट है, पॉट में लगा हुआ है। इसका प्राइस भी फिफ्टी रुपीज़ है। अगर ये आप पॉट से निकाल कर प्लांट लेते हैं तो ये आपको थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। इम्पेशन यहाँ पर काफ़ी सारे कलर में है और ये हैंगिंग बास्केट में काफ़ी सुंदर लगता है और शेड में भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है। कैलेंडुला ये भी प्राइस, ये भी प्लांट आपको थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा विथआउट पॉट। अगर आप पॉट में लेते हैं तो ये आपको फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगा। अगर आप इस प्लांट को पॉली बैग में लेते हैं तो ये आपको ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। पिटूनिया, पिटूनिया के भी इनके पास काफ़ी सुंदर कलर हैं। ये भी अगर आप पॉट में लेते हैं तो फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगा। अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ट्वेंटी रुपीज़। अगर आप ये ही प्लांट पॉट से निकाल कर लेते हैं तो वो आपको थर्टी रुपीज़ पे करना पड़ेगा। देख सकते हैं यहाँ पर डबल पेटल के तीन से चार कलर हैं। साल्विया, ये भी पॉट में फिफ्टी रुपीज़, पॉली बैग में ट्वेंटी रुपीज़। डायंथस, यहाँ पर जितने भी प्लांट आपने देखे हैं सभी का प्राइस पॉट के साथ फिफ्टी रुपीज़ है। अगर आप पॉट से निकाल कर लेते हैं तो थर्टी रुपीज़। अगर आप यही प्लांट पॉली बैग में लेते हैं तो आपको ट्वेंटी रुपीज़ पे करना पड़ेगा। देख सकते हैं सभी प्लांट काफ़ी हेल्दी हैं और ये प्लांट मार्च अप्रैल मंथ तक काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करने वाले हैं आपके गार्डन में। यहाँ पर वर्बीना का भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन है। पेंजी, ये भी आपको पॉट के साथ फिफ्टी रुपीज़ और विथआउट पॉट थर्टी रुपीज़ और पॉली बैग में लेते हैं तो ट्वेंटी रुपीज़। स्टॉक काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग प्लांट होता है। सिनेरेरिया, ये प्लांट काफ़ी महंगा मिलता है दूसरी नर्सरीज़ में, लेकिन अगर आप ये प्लांट इस nursery में लेते हैं तो ये प्लांट भी आपको पॉट के साथ फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगा। पॉट से निकाल कर अगर आप ये प्लांट लेते हैं तो ये आपको थर्टी रुपीज़ पड़ेगा। मैंने ये प्लांट ख़रीदा है जो आपने अभी देखा था, मैंने पॉट से निकाल कर ही ये प्लांट लिया है। मैंने ये प्लांट थर्टी रुपीज़ का लिया है। वर्बीना काफ़ी सुंदर कलेक्शन है इनके पास। तो देख सकते हैं इस सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग प्लांट थे, काफ़ी सुंदर सुंदर फ्लावरिंग प्लांट थे। इनका प्राइस भी काफ़ी रीज़नेबल था। स्टॉक काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। स्टॉक भी आपको यहाँ पर तीन से चार कलर में मिल जाएंगे। रोज़ देख सकते हैं इसका प्राइस भी काफ़ी रीज़नेबल है। इसका प्राइस और ये जो रोज़ प्लांट है ये काफ़ी अच्छी सॉइल में लगे हुए हैं और इन्होंने कुछ डेकोरेट करने के लिए कुछ डेकोरेटिव प्लांट भी लगाया है। यह जीरेनियम, ये भी आपको पॉट के साथ फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो आपको थर्टी रुपीज़ में मिलेगा।
जरबेरा, ये प्लांट थोड़ा सा महंगा है, ये हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा और इसमें तीन से चार प्लांट लगे हुए हैं, जिसे आप सेपरेट करके काफ़ी ज़्यादा पॉट बना सकते हैं। और उन्होंने कुछ डेकोरेट करने के लिए इस तरह से फरकेरिया भी लगाया है, ये आपको पॉली बैग में भी मिल जाएंगे। और ये कुछ सिंगोनियम, और यहाँ पर इन्होंने अजेलिया का काफ़ी अच्छा कलेक्शन रखा हुआ है। देख सकते हैं इन्होंने यहाँ पर आगे पिटूनिया रखा है और पीछे सेक्शन वाइज इन्होंने प्लांट रखा है। सबसे बड़ा प्लांट पीछे की ओर, फिर प्लांट का साइज़ धीरे धीरे छोटा होता गया है, जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। यह अजेलिया देख सकते हैं काफ़ी सुंदर प्लांट है। ये एक परमानेंट प्लांट होता है, सालों साल आपके गार्डन में रहता है और काफ़ी अच्छी विंटर में काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग करता है। इन इस प्लांट के इनके पास चार से पाँच कलर हैं और सभी काफ़ी सुंदर हैं। देखिए ये देखने में अडेनियम का फ्लावर लग रहा है। देखिए काफ़ी सारे कलर में आपको ये प्लांट इस nursery में मिल जाएगा। और ये काफ़ी बड़े से पॉट में लगा हुआ है, ये लगभग बारह इंच प्लास्टिक पॉट में लगा हुआ है और देख पा रहे हैं ये मिट्टी में नहीं लगा हुआ है, ये भूसी में लगा हुआ है। देखिए ये देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है ये सेक्शन। तो यहाँ पर आपको प्लांट आपको घर में कैसे लगाने हैं ये आइडिया भी आपको इस nursery में मिल जाता है। और ये है कुछ एलाइसम, इनके पास बोनसाई का भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन है। तो अगर आप परमानेंट प्लांट लेना चाहते हैं तो वो भी आप इस nursery से ले सकते हैं। और इस nursery का जो परमानेंट प्लांट है वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और मैंने इस nursery को काफ़ी बार अपने चैनल पर इसका Overview अपलोड किया है, उसका भी मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, तो जो लोग देखना चाहेंगे वो देख सकते हैं। ये कैबेज है, इसका प्राइस भी इन्होंने ट्वेंटी रुपीज़ लगाया है। पिटूनिया देख सकते हैं, ये सभी पॉट पॉली बैग में लगे हुए हैं। काफ़ी हेल्दी प्लांट है और काफ़ी सारे कलर में है। इसका प्राइस आपको इस nursery में ट्वेंटी रुपीज़ में मिलेगा। देख सकते हैं ये इस तरह से पॉली बैग में लगे हुए हैं। अब पिटूनिया अभी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये अप्रैल मंथ तक काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग करते हैं आपके गार्डन में। इसमें सीड भी बनता है, वो भी आप कलेक्ट कर सकते हैं। पेंजी पेंजी प्लांट इस nursery में पॉली बैग में थोड़ा सा महंगा है, ये प्लांट आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिलेगा। डहलिया, ये भी प्लांट आपको इस nursery में ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा।
डहलिया एक परमानेंट प्लांट होता है, सालों साल आपके गार्डन में रहता है। ये केल देख सकते हैं, ये वैरायटी का केल भी इनके पास है। ये भी आपको ट्वेंटी रुपीज़ में मिलेगा क्योंकि ये पॉली बैग में लगा हुआ है। इसके अलावा ये गोभी का प्लांट भी है इनके पास, ये भी ट्वेंटी रुपीज़ में है। इम्पेशन ये पॉली बैग में लगे हुए हैं, इनका प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ है। तो अगर आप इस तरह के प्लांट लेना चाहते हैं तो आप पॉट वाला ही प्लांट लें क्योंकि वो काफ़ी हेल्दी है। इसके कंपैरिजन में वो काफ़ी हेल्दी है और इसमें काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग भी हो रही है। पॉली बैग में जो लगे प्लांट हैं वो थोड़े से कम हेल्दी हैं। कलांचू, ये भी एक परमानेंट प्लांट होता है, इसे आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। ये स्टॉक के प्लांट हैं, देख सकते हैं काफ़ी लैगी हो चुके हैं। तो अगर आप स्टॉक के प्लांट लेना चाहते हैं तो आप पॉट वाले लें, वो देखने में काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। डहलिया देख सकते हैं, वर्बीना का इनके पास काफ़ी सुंदर कलेक्शन है, काफ़ी सारे कलर में है और ये सभी पॉली बैग में लगे हुए हैं। इसका प्राइस भी ट्वेंटी रुपीज़ है। यह हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है, काफ़ी समय तक आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहता है। देख सकते हैं सभी प्लांट काफ़ी हेल्दी हैं। और मैंने कुछ ही दिन पहले इसकी सैपलिंग ख़रीदा था, इसलिए मैंने इस प्लांट को इस nursery से नहीं ख़रीदा है। लेकिन अगर आप Lucknow में रहते हैं और आपको वर्बीना के अच्छे अच्छे कलेक्शन चाहिए, अच्छे कलर के फ्लावर्स चाहिए, तो आप इस nursery से ख़रीद सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर नर्सरीज़ में इसके एक या दो कलर ही देखने को मिलते हैं, लेकिन इस nursery में पाँच से छः कलर आपको मिल जाएंगे। केल देख सकते हैं, ये सभी पॉली बैग में लगे हुए हैं। इसका प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ है। यहाँ पर केल के चार कलर हैं और चारों ही काफ़ी सुंदर हैं। मैंने इस nursery से एक केल प्लांट ख़रीदा है। इसमें अप्रैल मंथ में काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग भी होती है, जो कि सरसों के जैसे फ्लावर्स होते हैं वैसे ही फ्लावर्स निकलते हैं और उसके बाद सीड भी बनता है। वो आप कलेक्ट कर सकते हैं और नेक्स्ट सीज़न में अपने सीड से इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। मैरीगोल्ड देख सकते हैं, छोटी वैरायटी का मैरीगोल्ड है, देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। इसके जब फ्लावर सूख जाते हैं तो आप अपने फ्लावर के सीड से भी इसे ग्रो कर सकते हैं। इलाइसम, ये प्लांट काफ़ी कम देखने को मिलता है। मैं जब इस nursery में पहली बार विज़िट किया था, यानी इस सीज़न में पहली बार विज़िट किया था, तब ये प्लांट इस nursery में नहीं था। मैं इस प्लांट को काफ़ी दिनों से ढूंढ रहा था और देखिए अब मुझे ये प्लांट मिल गया है। मैंने इसका एक कलर अपने ख़रीदा है।
पिटूनिया ये सभी हैंगिंग बास्केट में लगे हुए हैं। और ये जो हैंगिंग बास्केट है, मैंने अभी जब nursery विज़िट पर, दूसरी nursery विज़िट पर गया था तो वहाँ से मैंने ये हैंगिंग बास्केट ख़रीदा था। ये हैंगिंग बास्केट मुझे थर्टी फाइव रुपीज़ का मिला था। डहलिया देख सकते हैं, ये सभी पॉट में लगे हुए हैं। इसका प्राइस फिफ्टी रुपीज़ है। अगर आप यही प्लांट पॉली बैग में लेते हैं तो ये आपको ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। इस प्लांट का नाम मुझे नहीं पता है, अगर आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। मुझे पहले ये देखने में सिनेरेरिया लग रहा था, पर पता नहीं ये सिनेरेरिया है या नहीं। देख सकते हैं ये पॉली बैग में लगा हुआ है, पॉट में लगा हुआ है, सॉरी पॉट में लगा हुआ है और काफ़ी छोटे पॉट में लगा है, फिर भी ये काफ़ी हाइट ले चुका है। तो देखिए दूर से देखने पर प्लांट इन्होंने इस तरह से एक लाइन में लगा रखा है, इसलिए आपको प्लांट को प्लांट को ढूँढने में टाइम नहीं लगेगा। अगर आप पॉट वाला प्लांट लेना चाहते हैं तो ये सभी जितने भी आप पॉट देख रहे हैं, इन सभी का प्राइस फिफ्टी रुपीज़ है। अगर आप पॉट से निकाल कर लेते हैं तो ये आपको थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। मल्टी पेटल का पिटूनिया, अगर आपको ये प्लांट Lucknow की किसी भी nursery में नहीं मिल रहा है या फिर जहाँ पर मिल रहा है वहाँ पर इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, तो आप इस nursery में विज़िट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये प्लांट पॉट के साथ फिफ्टी रुपीज़, अगर आप पॉट हटा के लेते हैं तो आपको ये थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो देखिए इन, इन्होंने nursery को काफ़ी अच्छे से मेंटेन करके रखा हुआ है। सभी प्लांट को एक सेक्शन में बांट रखा है। यहाँ पर जितने प्लांट हैं ये सभी पॉली बैग में लगे हुए हैं और इन सभी का प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ है। सभी प्लांट काफ़ी हेल्दी हैं और लगभग सभी फ्लावरिंग प्लांट आपको इस nursery में मिल जाएंगे। तो चलिए इस nursery की थोड़ी सी सैर मैं आप लोगों को करा देता हूँ। ये nursery काफ़ी बड़ी है और इस nursery का ओवरव्यू का वीडियो मैंने अपने चैनल पर काफ़ी बार अपलोड किया है। उन सभी का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वहां से आप इस nursery में कौन से परमानेंट प्लांट, कौन से permanent flowering plant, ornamental plant, fruit plant का प्राइस क्या है वो आप देख पाएंगे। तो अभी तो मैं किसी भी प्लांट का प्राइस नहीं बताने वाला हूँ। देख सकते।
इस nursery में आपको सभी प्रकार के प्लांट मिल जाएंगे। प्लांट का प्राइस भी काफ़ी रीजनेबल होगा। कैलाथिया देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर लग रहा है। इन्होंने अभी इसे प्रोपोगेट करके रखा हुआ है, डिवाइड किया है। स्थल कमल, ये भी काफ़ी कम nursery में देखने को मिलता है। मैक्सिकन पिटूनिया, तो अभी ये लोग अपनी nursery में प्लांट को प्रोपोगेट कर रहे हैं कटिंग के थ्रू डिवाइड करके। इस nursery में इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट का भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन है। इस nursery में कौन-कौन से इंडोर प्लांट हैं, उनका प्राइस क्या है, इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है। उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप देख पाएंगे कि इस nursery में कौन-कौन से इंडोर प्लांट हैं, उनका प्राइस क्या है। ये काफ़ी बड़ी nursery है और काफ़ी सुंदर भी। देखिए इन्होंने कितना अच्छा वर्टिकल गार्डन बनाया है। अगर आपके पास भी स्पेस की कमी है तो आप इस तरह से एक वर्टिकल गार्डन बना सकते हैं। इसमें सौ से ज़्यादा प्लांटर लग जाएंगे, या फिर आप इस तरह से रेडीमेड प्लांटर भी खरीद सकते हैं, या आपको ऑनलाइन आसानी से, बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। मॉन्स्टेरा, देखिए मॉन्स्टेरा प्लांट एक बड़े से मैंगो ट्री पर चढ़ा हुआ है। ये काफ़ी ऊपर तक जा चुका है। मॉन्स्टेरा प्लांट को अगर आप सपोर्ट दे देते हैं तो वो बहुत ही तेज़ी से ग्रो करता है। इस एरिया में इन्होंने इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट को छोटे-छोटे पॉट में लगा रखा है। अगर आप किसी भी प्लांट को सुंदर से पॉट में लगा देते हैं तो उसकी खूबसूरती दस गुना बढ़ जाती है। ये प्लांट अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो आप इस nursery से ख़रीद सकते हैं। इस प्लांट का प्राइस तो मैंने नहीं पूछा है, पर ये भी आपको रीज़नेबल प्राइस में ही इस nursery में मिल जाएंगे। फिलोडेंड्रॉन, ये प्लांट मैंने इस nursery से ख़रीदा था। ये सभी प्लांट काफ़ी सुंदर लग रहे हैं पॉट के साथ।
सिंगोनियम काफ़ी तेज़ी से डिवाइड होता है। इनके पास पाम प्लांट का भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन है। अगर आप लेना चाहते हैं तो इस nursery से ख़रीद सकते हैं। यहाँ पर ये प्लांट फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट हैं और हंड्रेड रुपीज़ में आपको काफ़ी अच्छा प्लांट मिल जाएगा। I hope कि आपको मेरा ये nursery विज़िट सीरीज़ का पहला वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप Lucknow में रहते हैं तो आपको इस nursery में एक बार ज़रूर विज़िट करना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।